नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं YouTube channel big Jankari. आज के इस वीडियो में मैं आपको पोस्ट ऑफिस में सेविंग्स अकाउंट खोलने के लिए जो फॉर्म यूज होता है उसको किस प्रकार से फिलअप किया जाता है उसके बारे में वीडियो बना रहा हूँ। ये पोस्ट ऑफिस का एक नया फॉर्म है। अगर आपके पास पुराना फॉर्म है, आपके पोस्ट ऑफिस में पुराना फॉर्म है, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हैं कि कैसा फॉर्म फिलअप किया जाता है। और अगर आपके यहाँ नया फॉर्म आ गया है जो कि इस प्रकार का दिखाई दे रहा होगा, तो इसके ऊपर ये वीडियो बनाई गई है, इसमें पूरा फिलअप करके बताऊंगा कि आप पोस्ट ऑफिस में किससे आसानी से सेविंग्स अकाउंट खोल सकते हैं। ये फॉर्म जो है आपका अकाउंट ओपन करने के लिए भी है और साथ में पोस्ट ऑफिस में जो भी स्कीम में आप निवेश करना चाहते हैं उसके लिए भी यही फॉर्म है। बट इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ पोस्ट ऑफिस की सेविंग्स अकाउंट के बारे में बताऊंगा। अगर सारी details R D, M I S, T D, Sukanya, P P F के बारे में बताऊंगा तो आप कंफ्यूजन हो जाएंगे। अगर उनके ऊपर भी आप चाहते हैं कि उसके फॉर्म कैसे फिलअप किया जाए तो उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों ज़्यादा देर ना हो इसके लिए मैं आपको पहले से मैंने एक फॉर्म रेडी किया हुआ है, बट मैं यहाँ बता देता हूँ आपको यहाँ तीन चीज़ चाहिए होगी। एक डिपॉजिट स्लिप चाहिए होगी, ये भी एक नई डिपॉजिट स्लिप आ चुकी है, ये नया फॉर्म है पोस्ट ऑफिस का सेविंग्स अकाउंट का। साथ ही आपको एक केवाईसी फॉर्म चाहिए होगा। ये तीन फॉर्म के जरिए आप अपना सेविंग्स अकाउंट खोल सकते हैं। तो यहाँ मैंने ऑलरेडी एक अकाउंट फॉर्म को फिलअप किया हुआ है ताकि ज़्यादा देर ना हो। तो यहाँ आप चालू कर लेते हैं कैसे फिलअप करना है। सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं फॉर पोस्ट ऑफिस यूज़ है, तो इस सेक्शन को आपको ऊपर का पूरा छोड़ देना है और यहाँ आपको ध्यान से देखना है यूज़ कैपिटल लेटर्स, यानी कि इस फॉर्म को भरते समय आपको पूरा कैपिटल लेटर ही से भरना है, इसमें आप स्मॉल लेटर मत लिखिएगा, हो सकता है आपका ये फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। तो यहाँ सबसे पहले आप टू द पोस्ट मास्टर जो है आपको पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है और एड्रेस लिखना है। साथ ही अगर सिंगल अकाउंट खोल रहे हैं तो आपको यहाँ फोटो यहाँ चिपकानी है। इस वीडियो में मैं आपको सिंगल अकाउंट कैसे खोला जाता है उसके बारे में बताऊंगा। ज्वाइंट अकाउंट अगर आप खोलना चाहते हैं तो सेम प्रोसीड्यूर है, आप उस हिसाब से मेंबर्स ऐड कर सकते हैं। सपोज ज्वाइंट अकाउंट होगा तो सेकंड होल्डर का यहाँ पे फोटोग्राफ लगेगा। अब यहाँ देख सकते हैं मैडम सर आई वी, जैसे कि मैं सपोज अपने नाम से अकाउंट खोल रहा हूँ तो मुझे यहाँ अपना नाम लिखना होगा, अकाउंट होल्डर को आपका अपना नाम यहाँ लिखना होगा। लिखने के बाद आप यहाँ सेविंग्स अकाउंट पे टिक कर देंगे। यहाँ जैसे कि सेविंग्स अकाउंट के लिए आप ओपन करना चाह रहे हैं तो यहाँ आपको सिंपली टिक करना है। सेकंड ऑप्शन में यहाँ दिया हुआ है पहला, आप देख सकते हैं चेक बुक रिक्वायर्ड। तो अगर आपको पोस्ट ऑफिस की चेक बुक भी चाहिए है जो कि सी टी एस चेक बुक है, वो सी टी एस चेक बुक कैसे यूटिलाइज होती है उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप चेक यूटिलाइज करना चाहते हैं तो यहाँ आपको टिक करना है येस पे। अकाउंट होल्डर टाइप, अगर सिंगल आप सेल्फ कर रहे हैं तो सेल्फ के ऊपर करेंगे, जैसे कि ये सिंगल अकाउंट है तो सेल्फ पे मैंने टिक किया है। अगर माइनर के नाम से खोल रहे हैं तो माइनर थ्रू गार्डियन पे आप टिक करेंगे और person of unsound mind through guardian अगर है तो यहाँ पे टिक करना है। अकाउंट टाइप की अगर बात करें तो आप सिंगल अकाउंट है तो सिंगल टिक करेंगे। ज्वाइंट अगर खोल रहे हैं आइदर और सर्वाइवर तो आपको यहाँ पे टिक करना है आइदर और सर्वाइवर ने, यानी कि कोई भी एक पर्सन इसमें से विड्रॉ कर सकता है। और ऑल और सर्वाइवर जॉइंट ए, जॉइंट ए यानी कि अगर दो व्यक्ति के नाम से खोला जा रहा है तो दोनों का ही साइन होना जरूरी है, उसे कहते हैं जॉइंट है। और जॉइंट भी यानी कि कोई भी एक व्यक्ति इसमें से विड्रॉ कर सकता है। अब यहाँ अगर आप माइनर के नाम से सेविंग्स अकाउंट खोल रहे हैं तो आपको यहाँ पे चाइल्ड का नाम लिखना होगा और यहाँ पे उसका डेट ऑफ बर्थ और साथ ही गार्डियन का नाम लिखना होगा। बट यहाँ मैं सिंगल अकाउंट खोल रहा हूँ सेल्फ अपने नाम से, तो इसलिए मैंने यहाँ पे जस्ट एग्जांपल के हिसाब से बताया है। यहाँ आप देख सकते हैं I we tender herewith, जैसे कि पोस्ट ऑफिस में सेविंग्स अकाउंट खोलने का मिनिमम पाँच सौ रुपये का बैलेंस होता है, तो आप पाँच सौ रुपये से इसमें शुरू कर सकते हैं। मैंने यहाँ हज़ार रुपये लिखे हैं जस्ट एक एग्जाम्पल के हिसाब से। आपको यहाँ वर्ड में और फिगर में यहाँ लिखना है दोनों में, और कैश डिपॉजिट कर रहे हैं तो कैश लिखना है। उसके बाद सेकंड पॉइंट का यहाँ पे आपको ये जस्ट दिखने में ऐसा लग रहा होगा, बहुत ही सिंपल है। एप्लीकेंट का नाम लिखना है, जैसे कि सिंगल अकाउंट है तो फर्स्ट एप्लीकेंट का यहाँ लिखना है, सेकंड अगर ज्वाइंट कर रहे हैं दो में तो यहाँ लिखना है, और तीसरा है तो यहाँ पे आपको लिखना है। तो उनके आपको यहाँ फर्स्ट एप्लीकेंट का आपका नाम लिख कर father name, mother, husband name जो भी आप यहाँ लिख सकते हैं, मेल फीमेल यहाँ लिखना है, डेट ऑफ बर्थ इस जगह में भर्ती करना है, आधार नंबर है तो Aadhaar number, PAN number, C I F I D, यानी कि ये बहुत कंफ्यूजन होता है सी I F, यानी कि आपने अगर पोस्ट ऑफिस में कोई पहले से निवेश किया हुआ है कोई भी स्कीम में, तो आपका आप देख सकते हैं पासबुक में एक सी I F I D रहती है। उस सी I F I D अगर है तो आप ऑलरेडी उस सी I F I D को यहाँ पे लिख देंगे तो उसी सी I F I D से आपका एक अकाउंट जनरेट हो जाएगा। परमानेंट एड्रेस आपको यहाँ लिखना है, प्रे-, प्रेजेंट एड्रेस यहाँ लिखना है, परमानेंट एड्रेस यहाँ लिखना है। ये जो एड्रेस है आपको ध्यान से लिखना है। आपका आप जो एड्रेस प्रूफ दे रहे हैं, चाहे वो आधार कार्ड हो, इलेक्ट्रिक बिल हो, टेलीफोन बिल हो, बैंक पासबुक हो, गैस बिल है, कुछ भी है, उसमें जो एड्रेस होगा आपको यहीं पे वो मेंशन करना है। हो सकता है प्रेजेंट एड्रेस परमानेंट एड्रेस अलग अलग हो और सेम भी हो सकते हैं। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी अगर है तो दे सकते हैं। साथ ही आईडी प्रूफ अगर आप जो दे रहे हैं वहाँ यहाँ आपको लिखना है और उसका नंबर लिखना है, और एड्रेस प्रूफ में आप जो डॉक्यूमेंट दे रहे हैं उसका नाम और नंबर लिखना है। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ही आसान था। यहाँ पे उसके बाद आप देखिए स्पेसिमेन सिग्नेचर जो है दिया हुआ है, आपको यहाँ तीन सिग्नेचर करने हैं और नाम लिखना है। बहुत ही आसान है इसको फिलअप करना है, आप दो से पाँच मिनट के अंदर इसे फिलअप कर सकते हैं। साथ ही इसके बैक साइड की अगर बात करूँ तो यहाँ कुछ नहीं दिया है, सिर्फ डिक्लेरेशन है, आपको कुछ पढ़ लेना है। और डिक्लेरेशन के बाद यहाँ पर signature and thumb impression of the ये है। यहाँ पे जो जो है मैं आपको बता देना चाहता हूँ, suppose S S A, Sukanya, P P F, M S है, इसके बारे में अगर आप अकाउंट खोल रहे हैं तो उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। आप तो इसके ऊपर भी मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा जिसमें भी बताऊंगा सुकन्या, पी पी एफ और एम एस के लिए ये पार्ट क्या चीज़ के लिए यूज़ होता है। तो आप यहाँ सिग्नेचर कर देंगे। उसके बाद यहाँ आपको अगर आप नॉमिनी सिंगल अकाउंट जैसे कि मैंने खोला है तो नॉमिनेशन देना मैंडेटरी है। जॉइंट अकाउंट में भी आज के दिन में अभी मैंडेटरी हो गया मुझे जहाँ तक पता है, बाकी आप अपने पोस्टर से कंफर्म कर सकते हैं। तो यहाँ आप अपना नाम लिखकर यहाँ नॉमिनी का नाम लिख सकते हैं, आप नॉमिनी यहाँ डाल सकते हैं, जैसे कि wife name, father name, mother name, आप जिसको रखना चाहते हैं उनके नाम और रिलेशनशिप आपको लिखना है।
Full address, Aadhaar number optional दिया गया है और शेयर हंड्रेड परसेंट। अगर आप दो नॉमिनी रखना चाहते हैं, वाइफ को भी फादर को भी, तो आप दोनों रख के फिफ्टी फिफ्टी रेशियो जो भी परसेंटेज में आप चाहें उन्हें रख सकते हैं। साथ ही अगर आपने नॉमिनी माइनर रखा है तो उसके लिए गार्डियन आपको अपॉइंट करना होगा, यहाँ पे आप सिग्नेचर कर देंगे। उसके बाद का पोर्शन जो है फॉर ऑफिस यूज है, तो इसको आप लेफ्ट कर दीजिएगा। ये फॉर्म बहुत ही सिंपल था। तो दोस्तों देखा, वो ये फॉर्म बहुत ही सिंपल था, इसे फिलअप करना आप आसानी से इसे भर लिया है। साथ ही इसके साथ आपको एक केवाईसी का फॉर्म लगाना होगा, ये भी आपको मिल जाएगा पोस्ट ऑफिस में केवाईसी फॉर्म। यहाँ आपको अपना नाम लिखना है और सिग्नेचर तीन करने हैं इस फॉर्म में, एक यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे। अगर फर्स्ट सिंगल खोल रहे हैं तो यहाँ दो साइन होंगे, सेकंड एप्लीकेंट अगर है तो दो साइन यहाँ होंगे और थर्ड एप्लीकेंट है तो दो साइन यहाँ होंगे। साथ ही यहाँ पे नाम लिखना है, एड्रेस वगैरह जो भी आप लिख सकते हैं और प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी आपने अगर पैन कार्ड दिया तो पैन कार्ड और उसका नंबर, और आधार कार्ड दिया है एड्रेस प्रूफ में तो आधार उसका नंबर, और तीसरा साइन आपका यहाँ पे होगा फर्स्ट एप्लीकेंट सेकंड थर्ड। तो जिस प्रकार से आप अकाउंट खोल रहे हैं उस प्रकार से यहाँ दे सकते हैं। और फोटो भी आपको यहाँ पे लगानी होगी फर्स्ट एप्लीकेंट की, सेकंड और थर्ड की। जैसे कि सिंगल अकाउंट है तो फर्स्ट अकाउंट का ही आपको लगाना है। और इस प्रकार से आपको सिग्नल सिग्नेचर करके इस फॉर्म के साथ इसे अटैच कर देना है। ये आपका हो गया सेविंग्स अकाउंट का ओपनिंग फॉर्म। साथ ही आप जैसे हज़ार रुपये डिपॉजिट कर रहे हैं तो आपको एक डिपॉजिट स्लिप भी देनी होगी। यहाँ आप लिख सकते हैं new savings account, post office का नाम आपको लिखना है, डेट लिखना है, आपका नाम लिखना है, साथ ही जितना रुपये आप दे के जमा ओपन कर रहे हैं आपको फिगर्स और वर्ड्स में लिखना है, कैश के द्वारा जैसे दिया गया है, और यहाँ पे भी आपको एक सिग्नल सिग्नेचर कर देना है। ये है आपका ऑफिस कॉपी। और आप जब ये फॉर्म देते हैं पोस्ट ऑफिस में तो आप एक अपने के लिए भी कॉपी रख सकते हैं जिसमें कि प्रूफ रहेगा कि आपने हज़ार रुपये दे के अकाउंट खोलने के लिए। तो यहाँ पे भी आप न्यू अकाउंट लिख सकते हैं, न्यू सेविंग्स अकाउंट आप लिख सकते हैं। तो यहाँ लिख दिया, यहाँ आपको वो स्टाम्प मार के दे देंगे, बट यहाँ आपको अकाउंट नंबर नहीं आएगा क्योंकि ये अकाउंट खुलने के बाद यहाँ अकाउंट नंबर जनरेट होता है। तो बस ये आपके ये प्रूफ रहेगा कि आपने ये अकाउंट खोला था। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट के फॉर्म के बारे में सारी जानकारी दे पाऊँगा कि किस प्रकार से आपको फिर से फिलअप करना है। बहुत ही आसान प्रोसेस है। आप इस फॉर्म के साथ आपको ये तीनों फॉर्म लगा देने, ओपनिंग फॉर्म, केवाईसी फॉर्म और डिपॉजिट फॉर्म, ये तीन फॉर्म रहेंगे। साथ ही इसके साथ आपको अपनी आइडेंटिटी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ की जेरोक्स लगानी है और आप जिस पोस्ट ऑफिस में अकाउंट खोलना चाहते हैं वहाँ पे इसे सबमिट कर देंगे तो आपका सेम डे या नेक्स्ट डे तक अकाउंट खुल के आपको पासबुक मिल जाएगी। आप अगर चेकबुक लेना चाहते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ आपको बताया था चेकबुक, तो आप उसके लिए नेक्स्ट डे चेकबुक के लिए एक रिसिप्ट होती है, वो कटा के आप काउंटर में देंगे तो आपको चेकबुक भी मिल जाएगी। और आप चाहते हैं कि आपको इंटरनेट, MOBILE BANKING और ATM कार्ड भी चाहिए तो उसके लिए एक INTERNET बैंकिंग का फॉर्म है, उसको आप फिल करके सबमिट करेंगे तो आपका INTERNET बैंकिंग भी एक्टिवेट हो जाएगा और आपको ATM कार्ड भी मिल जाएगा। दो प्रकार के ATM कार्ड होते हैं, एक इंस्टेंट ATM कार्ड, एक वो पर्सनलाइज ATM कार्ड। तो आपको जिस प्रकार का चाहिए वो मिल जाएगा। कैसे उस फॉर्म को फिलअप किया जाता है इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि उस वीडियो को भी देख के आप आसानी से अपना INTERNET बैंकिंग का भी प्रोसीड्योर जो है एक्टिवेट कर सकते हैं और ऑनलाइन आप सारी फैसिलिटी दे सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि वह भी इस फॉर्म को भर्ती करने का सारा प्रोसीड्योर आसानी से जा सके। अगर चैनल पर नए हैं तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिए ताकि पोस्ट से रिलेटेड जो भी वीडियोस मैं पोस्ट करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.